Hello and welcome to the DevJU classes. आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल DEVJU CLASSES में स्वागत है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने पार्ट 4 यानी चैप्टर जो 4 है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, उसके इंपॉर्टेंट MCQs को देखा था। वो जो mcq था आपके एग्जाम्स में आने वाले अति संभावित प्रश्नों में से टॉप 20 क्वेश्चंस थे। इसका मतलब है कि अगर आप इस सीरीज को, पूरे सीरीज को आप देख लेंगे तो एक भी MCQs जो है वो आपका नहीं छूटेगा। ठीक है, अगर MCQs में जो 20 क्वेश्चंस का सीरीज लेकर के हम आए हैं, अगर उस क्वेश्चंस में से अगर नहीं भी है तो बीच में जो डिस्कशंस होते हैं ना उससे जरूर रहेंगे। क्लियर है? तो आप ध्यान से बने रहेंगे, ध्यान से सुनेंगे, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग periodic classification of elements का जो चैप्टर है, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, उसके टॉप 20 क्वेश्चंस को। सबसे पहले हम लोग पहला क्वेश्चन देखिए, यहां पे शुरुआत है न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव, यानी न्यूलैंड्स का जो संबंध है वो क्या कहलाता है, न्यूलैंड्स रिलेशंस इज कॉल्ड। तो क्या है? लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। अष्टक का नियम कहता है यह नियम कि जो पहला वाला है वो आठवां वाला के कैरेक्टरिस्टिक्स, दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स जो होते हैं, जो दोनों के गुण जो है वो सेम होते हैं, और उस तरह से क्या हुआ, एलिमेंट्स को अरेंज किया गया। क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दूसरा चीज, दूसरा क्वेश्चन क्या है, त्रियक नियम का प्रतिपादन किस वैज्ञानिक ने किया था? जो त्रियक नियम है उसका प्रतिपादन किस वैज्ञानिक ने किया था? Triads law is given by, आपको पता है को किसने दिया था? डोबरनेर। तो डोबरेनर ने जो था वो डोबरनायर जो भी है, है ना, डोबरेनर, इन्होंने आपका ट्रायड्स लॉ दिया था, यानी त्रियक नियम दिया था। ये क्या किए थे कि जो तीन एलिमेंट्स है उसको इस तरह से अरेंज किए थे कि पहला एलिमेंट और तीसरा एलिमेंट का जो एवरेज एटॉमिक मास होता वो बीच वाले एलिमेंट का होता। ठीक है, यानी औसत द्रव्यमान जो होता, परमाणु द्रव्यमान, वो बीच वाले जो तत्व होते उनका होता। क्लियर है? तो ये तीन तीन के क्रम में इसको क्या किया, तीन तीन का एक घर बना करके इसको सजाया गया। ठीक है, तो ये किसने दिया था? डोबरनेर। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है कि आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का गुणधर्म। आपको पता है कि जो डो-, डोबरेनर्स ट्रेड्स दिए, उसके बाद न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव आया, उसके बाद जो आया वो मेंडलीफ ने पीरियोडिक टेबल दिया, और मेंडलीफ ने जो पीरियोडिक टेबल दिया वो किसके अनुसार से दिया? परमाणु द्रव्यमान के अनुसार से दिया। किसके अनुसार से दिया? परमाणु द्रव्यमान के अनुसार दिया। लेकिन फिर भी उसमें भी कुछ कमियां थी, उस वो भी पूरी तरह से उसको सो नहीं, अ, सारे एलिमेंट्स को नहीं कर पाया, है ना। केवल कुछ elements, I think so 67 elements को ही केवल वो दर्शा पाया था, है ना। तो उसके स्थान पर एक नए आवर्त नियम का जन्म हुआ और उसका नाम पड़ा आधुनिक आवर्त नियम। और इस आधुनिक आवर्त नियम को एक असेंडिंग ऑर्डर में, किस असेंडिंग ऑर्डर में, किसके असेंडिंग ऑर्डर में, तो परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर के, है ना, बढ़ते क्रम में उसको क्या किया गया, सजाया गया। क्लियर है? ठीक है। तो आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का गुणधर्म, ठीक है, तो तत्वों का गुणधर्म क्या होगा? Periodic function of their atomic number, है ना, परमाणु संख्या का आवर्त फलन। तत्वों का गुणधर्म जो होता है, है ना, वो क्या है? तत्वों का गुणधर्म जो होगा वो periodic function of their atomic number, ठीक है। Periodic function of their atomic mass जो होता है वो किसका था? मेंडलीफ का, जो कि कितने एलिमेंट्स थे? केवल 63 एलिमेंट्स उस समय ज्ञात थे। क्लियर है? कितने एलिमेंट्स थे? 63 एलिमेंट्स जो थे वो उस समय ज्ञात थे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो परमाणु संख्या का आवर्त फलन है। तत्वों का गुणधर्म, the properties of the elements are the periodic function of their atomic number, परमाणु संख्या का आवर्त फलन है। क्लियर है? चलिए, अगर आपका मेंडलीफ का पूछेगा तो परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा, ये केवल ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, निम्नांकित में सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन है? मोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट इज, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव कौन होते हैं? तो हैलोजन ग्रुप में जो सबसे ऊपर है यानी फ्लोरीन जो होगा, that is the most electronegative elements, ठीक है। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट कौन होता है? फ्लोरीन। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 5, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या क्या होती है? On going left to right in any period of the periodic table, periodic table की अगर लेफ्ट से राइट इस तरह से जाएँगे तो उनकी परमाणु त्रिज्या जो होती है यानी एटॉमिक रेडियस जो होता है उसमें क्या बदलाव आते हैं? तो देखिए आप इस चैप्टर में या तो ग्रुप में, समूह में ऊपर से नीचे की ओर, और आवर्त यानी पीरियड्स में लेफ्ट से राइट यानी बाएं से दाएं की ओर का क्रम आपको याद रखना है। मेनली आप क्या सब में देखेंगे कि अगर राइट लेफ्ट टू राइट अगर बढ़ रहा है तो ग्रुप में ऊपर से नीचे घटेगा, और अगर ये घट रहा है तो ये बढ़ेगा। क्लियर है? तो आप देखिए कि अगर आपसे कहा जाए कि आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या में क्या होगा, तो परमाणु त्रिज्या क्या होती है? घटती है। क्या होती है? घटती है। इलेक्ट्रिक चार्ज बढ़ेगा और वो उसको क्या करेगा? सटा देगा। ठीक है, तो अब क्या होगा, लेफ्ट से राइट जाने पर पीरियोडिक टेबल में, है ना, किसी भी पीरियड में उसकी एटॉमिक रेडियस क्या होती है? घटती है। ठीक है, तो पांचवा का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी डिक्रीज। अगर यही पूछा जाता ऊपर से नीचे की ओर अगर जा रहे हैं तो क्या होगा, तो ऊपर से नीचे की ओर जाएंगे तो क्या होगा? बढ़ेगा। क्या होगा? बढ़ेगा। पहले बढ़ेगा फिर घटेगा, ऐसा नहीं होता। क्लियर है? बढ़ेगा तो बढ़ेगा, घटेगा तो घटेगा। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर पांच का सही आंसर डिक्रीजेस यानी घटता है। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों के परमाणु साइज यानी एटॉमिक साइज, अब एटॉमिक रेडियस डिक्रीज हो रहा है, कम हो रहा है, तो रेडियस जब कम होगा, इससे और छोटा हो रहा है, तो साइज क्या होगा? और छोटा होगा, है ना। त्रिज्या कम होगा तो साइज भी क्या होगा? छोटा होगा। तो लेफ्ट से राइट जाने पर किसी भी पीरियड्स में एटॉमिक साइज भी क्या होगा? डिक्रीज करेगा। तो सिक्स का सही answer option number A. Clear है? अगर यही ग्रुप में यानी समूह में ऊपर से नीचे की ओर कहता तो वो क्या हो जाता? बढ़ता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ऊर्ध्व स्तंभ होते हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी में जो ग्रुप होते हैं, इसको ग्रुप बोलते हैं, ये कितने होते हैं? अट्ठारह। कितने ग्रुप होते हैं? अट्ठारह ग्रुप होते हैं। और पीरियड्स कितने होते हैं? सात। तो सेवन पीरियड्स और वर्टिकल पिलर यानी वर्टिकल ये हो गया ग्रुप, और हॉरिजॉन्टल जो होता है that is called the period, यानी जो ऊर्ध्व स्तंभ है वो वर्टिकल है यानी ऊपर से नीचे। तो ये कितने हो जाएंगे? अठारह हो जाएंगे। तो सतवां का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी अठारह, एटीन। अब तक कितने तत्वों का पता लग चुका है अकॉर्डिंग, तो ये कितने तत्वों का पता लग चुका है? एक सौ अठारह एलिमेंट्स का। कितने का? एक सौ अठारह। जब मेंडलीफ ने किया था तो कितने? तिरसठ। क्लियर है? चलिए, तो आठवां का सही answer option number A. Next देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, मेंडलीफ ने आवर्त नियम कब दिया था? तो मेंडलीफ ने आवर्त नियम जो दिया था वो कब दिया था? 1871 में। नवा का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यानी 1871 में। 1872 में ये पहली बार पत्रिका में आई थी, प्रकाशन प्रकाशित हुआ था। मेंडलीफ के जो द्वारा जो आवर्त सारणी बनाई गई थी वो पहली बार प्रकाशित हुई थी 1872 में। दिया कब था? 1871 में। क्लियर है?
चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, हीलियम कैसा तत्व है? हीलियम कैसा तत्व है? आपको पता है इधर हाइड्रोजन इधर हीलियम, और हीलियम यानी डुएट पूरा किया हुआ है, इसलिए ये क्या है? इनर्ट गैस है। कैसा है? इनर्ट गैस यानी अक्रिय। तो दसवां का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी इनर्ट। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, मेंडलीफ ने तत्वों को निम्नलिखित में से किसके बढ़ते हुए क्रम में वर्गीकृत किया था? Mendeleev has classified elements in ascending order of which characteristics. तो मेंडलीफ ने किसका किया था? एटॉमिक मास यानी परमाणु द्रव्यमान। अभी हमने बताया किससे कैसे किया था, परमाणु द्रव्यमान। और अगर आधुनिक आवर्त सारणी कहेगा तो वो किसके अनुसार? एटॉमिक नंबर के अनुसार। क्लियर है? तो 11 का सही आंसर क्या हो जाएगा? 11 का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी परमाणु द्रव्यमान। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं? आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं? अभी हमने डिस्कस किया था आवर्त कितने होते हैं, 7, है ना। तो जब भी पूछा जाएगा तो क्या होगा? मॉडर्न पीरियोडिक टेबल ही पूछा जाएगा। तो जब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पूछा जाएगा तो उसमें कितने आवर्त होते हैं? 7। आवर्त सारणी कितने हो जाएंगे? 7। क्लियर है? और अगर मेंडलीफ की बात आएगी तो मेंडलीफ में आपका 8 ग्रुप थे। कितने ग्रुप थे? 8 ग्रुप थे। और पीरियड्स कितने थे? 6 थे, है ना। कितने थे? 6। ठीक है। और हर जैसे, अ, 4, 5 और 6, 4, 5 और 6 पीरियड में दो दो एलिमेंट्स रहते थे। कितने एलिमेंट्स? दो दो एलिमेंट्स रहते थे। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के तत्वों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? Elements of first group of periodic table called. तो पहले एलिमेंट्स को, पहले एलिमेंट्स को यहां देखिए, ये क्या है? पहला एलिमेंट्स है यानी लिथियम, है ना, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. तो ये होता है अल्काली मेटल। क्या होता है? अल्काली मेटल, क्षारीय धातु। ये है अल्कालिन अर्थ मेटल, जो दूसरा वाला ग्रुप है वो क्या है? अल्कालिन अर्थ मेटल। ठीक है, बाकी ये ट्रांजिशन एलिमेंट, और ये क्या है? ये हैलोजन, और ये क्या है? इनर्ट गैस। ठीक है, ये इतना ध्यान रखना है आपको। चलिए देखिए, तो आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के तत्वों को क्या कहा जाता था? क्या कहा जाता है? तो पहले वाले तत्व को कहा जाता है क्षार धातु यानी अल्काली मेटल। दूसरे वाले तत्व को क्या कहा जाता है? अल्काली अर्थ मेटल। ठीक है, तो 13 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी अल्काली मेटल यानी क्षार धातु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 14, आवर्त सारणी में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा वस्तुओं धातुओं को अधातुओं से अलग करती है। इस रेखा पर आने वाले तत्व कहलाते हैं, है ना। तो the zigzag line in the periodic table which separate metals from the non metals. Metal को नॉन मेटल से अलग करता है कौन? आपको पता ही है। आंसर क्या होगा?
ये आपको जो दिख रहा है ये जिगजैग लाइन, एक मिनट, ये आपको दिख रहा हो है ना, बोरोन के पास से बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, तो ये जो कलर आपको दिख रहा है बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, है ना, टेलुरियम, पोलोनियम, तो ये जितने भी एलिमेंट्स आपको दिख रहे हैं ये मेटलॉइड है। क्या है? मेटलॉइड, जिसका कैरेक्टरिस्टिक मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में होता है। तो ये डिवाइड करते हैं इधर मेटल और इधर नॉन मेटल, और ये खुद क्या है? मेटलॉइड्स है। तो अगर मेटलॉइड पूछा जाएगा तो मेटलॉइड में क्या होगा? Boron, silicon, germanium, arsenic, tellurium और पोलोनियम। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी उपधातु यानी मेटलॉइड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों के धात्विक गुणधर्म, धात्विक गुणधर्म, धात्विक गुणधर्म यानी इलेक्ट्रॉन्स लूज करने की कैपेसिटी, तो ये क्या होती है? घटती है। क्या होगी? घटेगी। तो पंद्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी घटती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, इनमें से विषम तत्व को चुने। विषम तत्व आपको चुनना है, फ्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन, ब्रोमीन। तो ये फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन तीनों क्या है? हैलोजन ग्रुप से है। किससे है? हैलोजन ग्रुप से। और हीलियम जो है वो इनर्ट ग्रुप से है। ठीक है, तो इसलिए इसमें ऑड कौन होगा, विषम कौन होगा? तो विषम होगा हीलियम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, इनमें से विषम तत्वों को चुने, सोडियम, मैग्नीशियम, बेरिलियम, कैल्शियम। आइए आप पीरियोडिक टेबल देखिए, पीरियोडिक टेबल देखिएगा तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये क्या है? ग्रुप नंबर वन। टू में क्या है? Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम। तो ये आपका ग्रुप नंबर टू है। आपको ये कम से कम मेन मेन चीज याद रख लेना है। तो अब क्या होगा, एक मिनट, इनमें से विषम तत्व को चुने तो क्या होगा? सोडियम, मैग्नीशियम, है ना, तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, ये है। तो लिथियम के साथ सोडियम, पोटेशियम, है ना। तो सोडियम क्या है? अल्काली मेटल, ये क्षारीय धातु है। और बाकी बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये क्या है? अल्कलाइन अर्थ मेटल। ठीक है, क्या है? अल्कलाइन अर्थ मेटल। चलिए, तो इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी सोडियम। चलिए इनमें से विषम तत्व को चुने, फिर वही है लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये अल्काली मेटल, और अल्युमिनियम जो है वो अल्कलाइन अर्थ मेटल। तो इसमें का सही आंसर अठारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट देखिए, आवर्त सारणी के किस समूह को ऊपर से नीचे जाने पर तत्वों की संयोजकता, किसी समूह के ऊपर से नीचे जाने पर तत्वों की संयोजकता क्या होती है, वैलेंसी। तो देखिए जिस ग्रुप में है इसकी वैलेंसी वन, तो सबका क्या होगा, सेम वैलेंसी, इसका सबका सेम वैलेंसी। संयोजकता क्या होती है, अनचेंज होती है, यानी अपरिवर्तित रहती है। तो उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस, किस समूह को हैलोजन समूह कहते हैं, है ना, which group is called the halogen group. तो इनमें से चुनना है, क्या चुनना है, ग्रुप बारह, अठारह, सत्रह और सोलह, इनमें से कौन सा ग्रुप है जिसको हम लोग हैलोजन समूह कहते हैं। इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चंस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, है ना। आप अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you, thank you for the watching.